स्वागत है आपका School Raj Theory में। आज हम आरंभ करने जा रहे हैं कक्षा नौ में सामाजिक विज्ञान का Grahkarya, जो कि आपका पार्ट एक से आया गया है फ्रांसीसी क्रांति से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का Grahkarya. पहला है, अठारहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी समाज को कितने स्टेट में बांटा हुआ था? अठारहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी समाज को तीन स्टेट में बांटा गया था। दूसरा प्रश्न है, एसेट्स जनरल क्या है और क्या कार्य करती थी? एसेट जनरल एक संस्कारी संस्था थी। नए कर की मंजूरी के लिए एसेट जनरल की बैठक बुलाई जाती थी। यह नए प्रस्ताव पर अनुमोदन का कार्य करती थी या करता था। अगला प्रश्न है, द सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक किसने लिखी थी? जीन जैक्स रूसो ने ये पुस्तक लिखी थी, जीन जैक्स रूसो ने। टेनिस कोर्ट की शपथ क्या थी? 20 जून सत्रह सौ नवासी को लुइस सोलह ने कुलीन के प्रभावों में आकर तृतीय सदन की सभा भवन को बंद करवा दिया। वहां सैनिकों की नियुक्ति दी किया, सैनिकों को नियुक्त किया तो तृतीय सदन के सदस्यों ने पास के टेनिस कोर्ट के मैदान में अपनी सभा के तौर पर शपथ ग्रहण की, जो इतिहास में टेनिस कोर्ट शपथ के नाम से विख्यात है। प्रश्न पाँच है, फ्रांसीसी क्रांति में मैरवियो और ओबेसिए की क्या भूमिका थी? सत्रह सौ नवासी में स्टेट जनरल के आह्वान पर तृतीय एसेट नेशनल असेंबली का गठन किया गया था। इसी असेंबली का नेतृत्व मेरा, मेरेबियो और ओबेसिए ने किया था, जिसका प्रमुख लक्ष्य क्या था? संविधान को तैयार करना, जो कि सत्रह सौ इक्यानवे में पूरा हुआ था। ध्यान रखना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, बास्तिल के दुर्ग का पतन कब हुआ? बास्तिल का दुर्ग का पतन चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी में हुआ। प्रश्न सात है, फ्रांस संवैधानिक राजतंत्र कब बना? अठारह सौ तीस में वह संवैधानिक राजतंत्र स्थापित हुआ। प्रश्न आठ है, फ्रांस में नेशनल असेंबली चुनने के लिए मतदान का अधिकार किसे प्राप्त था? मतदान सक्रिय नागरिकों तक सीमित था, जिन्होंने करों में न्यूनतम राशि का भुगतान किया था। लगभग दो तिहाई वयस्क पुरुषों को मतदाओं, मतदाताओं को वोट देने और कुछ स्थानीय अधिकारियों को सीधे चुनने का अधिकार था। जिन महिलाओं और पुरुषों ने कर का भुगतान नहीं किया था, उन्हें निष्क्रिय नागरिक माना गया और उन्हें मतदान करने की अनुमति नहीं दी गई।
इसी प्रकार समाप्त होता है आज का हमारा Grahkarya. आगे भी देखने के लिए चैनल पर जुड़े रहिए। धन्यवाद।